हेलो दोस्तों, अगर आप Google Map यूज़ करते हैं तो Google Map के कुछ शानदार फीचर मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। ये शानदार Google Map के फीचर आपको ज़रूर पता होने चाहिए। अगर आप इस आइकन पे क्लिक करते हैं तो आपकी लोकेशन कुछ इस तरह से ये दिखाई पड़ती है। पहले फीचर की अगर बात करें, अगर एग्जाम्पल के लिए आपको अपनी इस लोकेशन से किसी डेस्टिनेशन पे जाना है, मान लिया मुझे यहाँ पे से अपनी डेस्टिनेशन एक मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन तक अगर जाना है, तो यहाँ पे मैं सर्च बॉक्स में टाइप करूँगा मुंबई सेंट्रल। इतना टाइप करते ही कुछ सारे ऑप्शन मेरे सामने आ जाते हैं। मैं जिस भी डेस्टिनेशन पे जाना चाहता हूँ उस पे मैं क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्शंस वाले ऑप्शन पे सीधे क्लिक कर लूँगा। तो इस तरह से अभी यहाँ पे ये आपकी डायरेक्शंस दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पे अगर आप स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये आपका आइकन जो आप अभी जिस जगह पे हैं यहाँ पे इस तरह से आपका ये आइकन दिखाई देता है। लेकिन अगर आप इस आइकन पे क्लिक करते हैं तो अपनी व्हीकल का आइकन आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं। इस टाइप के कुछ व्हीकल के आइकन यहाँ पे बने हुए हैं, तो इसे आप चेंज कर सकते हैं। और जैसे जैसे आप मूव करते हैं तो ये व्हीकल भी आगे को बढ़ते जाता है। ये काफ़ी देखने में अट्रैक्टिव लगता है। तो Google Map के अगले फीचर की अगर बात करें, अगर एग्जाम्पल के लिए आपको एक जगह से दूसरे जगह की डिस्टेंस पता करनी है, यहाँ पे आपको अगर अपनी लोकेशन से दिल्ली की डिस्टेंस पता करनी है कि कितना डिस्टेंस पे यहाँ से दिल्ली अवेलेबल है, तो यहाँ पे आप सर्च बॉक्स में दिल्ली टाइप करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने दिल्ली टाइप कर दिया, तो यहाँ पे मैं अगर दिल्ली टाइप करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर डायरेक्शंस वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे चूज़ स्टार्ट पॉइंट में आप अपनी लोकेशन डाल सकते हैं। यहाँ पे your location वाले ऑप्शन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे इस तरह से आप देख सकते हैं, दिल्ली से हमारी लोकेशन से दिल्ली की दूरी 1274 किलोमीटर है और 22 घंटे सत्तावन मिनट हमें लगने वाले हैं। यहाँ पे आप कहीं से भी कहीं की दूरी पता कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप मुंबई से दिल्ली की दूरी पता करना चाहते हैं तो यहाँ पे your location की जगह आप यहाँ पे मुंबई डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने अगर मुंबई डाल दिया तो आपको मुंबई से दिल्ली की दूरी पता चल जाएगी। ये अभी थोड़ा टाइम ले रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 1401 किलोमीटर मुंबई से दिल्ली की दूरी है। तो इस तरह से आप कहीं से भी कहीं की दूरी पता कर सकते हैं। दोस्तों अगले फीचर की अगर बात करें, अगर आप एक लोकेशन से अपनी लोकेशन से कहीं पे जा रहे हैं, जैसे यहाँ पे मैं मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन जा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पे जैसे जैसे आपकी गाड़ी मूव करती है तो यहाँ पे ये इंग्लिश में बोलती हुई नज़र आता है, इसमें कि टर्न लेफ्ट टर्न राइट, इस तरह से ये बोलती हुई नज़र आता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये हिंदी में बोले कि दाहिने मुड़े बाएं मुड़े, तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको सीधे इस आइकन पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको इसके बाद क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो नेविगेशन सेटिंग वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पे वॉइस सिलेक्शन वाले ऑप्शन पे आप इंग्लिश की जगह इसमें हिंदी कर सकते हैं। इसमें अलग-अलग टाइप के कई सारे लैंग्वेजेस भी अवेलेबल हैं, आप अगर चाहें तो उन लैंग्वेजेस को भी सिलेक्ट इसमें कर सकते हैं। अगर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसके बाद नेविगेशन अगर लगाता हूँ तो आप यहाँ पे सुन सकते हैं। जैसे मैंने इसके बाद लगाया मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन और यहाँ पे डायरेक्शंस वाले ऑप्शन पे अगर मैं क्लिक करता हूँ
वाले ऑप्शन पे अगर मैं क्लिक करता हूँ,
दक्षिण की ओर बढ़ें।
आप यहाँ पे सुन सकते हैं दक्षिण की ओर बढ़ें। इस तरह से ये नेविगेशन में बोलती है, इसकी वॉइस हिंदी में आने अभी लग गई है।
इसके अगले फीचर की अगर बात करें, एग्जाम्पल के लिए आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं और ट्रैवल कर रहे हैं और या आप किसी बस में बैठे हैं या ट्रेन में बैठे हैं तो नॉर्मली आपको उसकी स्पीड पता नहीं चलती है कि किस स्पीड से आप ट्रैवल कर रहे हैं। यहाँ पे आप अपनी अगर स्पीड इसमें डाल देते हैं तो यहाँ पे आपको ट्रैवल करते हुए अपनी स्पीड पता चल जाएगी कि किस स्पीड से आप इसमें जा रहे हैं। इसके लिए आपको इस आइकन पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे अगर स्क्रॉल करते हैं तो नेविगेशन सेटिंग पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे नीचे को अगर स्क्रॉल थोड़ा सा करते हैं तो यहाँ पे Speedometer वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करते ही जैसे ही आप अपनी लोकेशन से डेस्टिनेशन में जाने के लिए कुछ टाइप करते हैं तो यहाँ पे इस तरह से अगर आप डायरेक्शंस में क्लिक करते हैं तो इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस टाइप से आपका किलोमीटर पर आवर आपकी स्पीड ये इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पे मैं अभी मूव नहीं कर रहा हूँ तो मेरी स्पीड अभी इसमें नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन अगर आप इसमें मूव करते हैं तो साथ-साथ आपके चलते-चलते आपकी स्पीड भी यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में दिखाई देगी। इसके नेक्स्ट फीचर की अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये अभी फीचर होने वाला है। इस फीचर की मदद से आप किसी भी दोस्त की या किसी भी अपने रिश्तेदार या किसी भी फ्रेंड की लाइव लोकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। आपको जस्ट क्या करना है, उसका मोबाइल लेना है और यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक कर देना है और लोकेशन शेयरिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद न्यू शेयर वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं, इसके बाद यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दिए हुए हैं कि एक घंटे के लिए आप अपने दोस्त की लोकेशन अपने साथ शेयर करना चाहते हैं। यहाँ पे प्लस वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो ये ड्यूरेशन बढ़ने लग जाती है कि छः घंटे, सात घंटे या एक दिन के लिए आप अपनी दोस्त की लोकेशन आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे दूसरे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जब तक आप इसे टर्न ऑफ नहीं करते हैं तो उसकी लोकेशन आपको दिखाई देती रहेगी। यहाँ पे हम अभी एक दिन के लिए अपने दोस्त की लोकेशन अपने साथ शेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे हम टिक कर देंगे। यहाँ पे सीधे आपको व्हाट्सएप वाले ऑप्शन पे चले जाना है। व्हाट्सएप वाले ऑप्शन पे जाने के बाद
अपने आप को इसकी लोकेशन आपने सेंड कर देनी है। जस्ट अभी ये लोड हो रहा है। लोड होने के बाद ये सीधा आपका व्हाट्सएप पे आ जाएगा और खुद को अपने आप को आपने अपने दोस्त की लोकेशन को सेंड कर देना है। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपने दोस्त की लाइव लोकेशन अपने साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आप इसके बाद अपने व्हाट्सएप में जाके देखते हैं तो इस टाइप का कुछ आपको दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आप इस लिंक पे अगर क्लिक करेंगे तो उसकी लाइव लोकेशन आपके साथ शेयर होती रहेगी जब तक कि वो उसे टर्न ऑफ नहीं कर देता है, या एक दिन के लिए जितने टाइम के लिए आपने शेयर कर रखी है उतने टाइम तक उसकी लाइव लोकेशन आपके साथ शेयर होती रहेगी। तो दोस्तों ये थे google map के कुछ शानदार फीचर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।